हर इनसान को जट जट से सीखना है और अगर आपको भी जट से सीखना है आप आए हो साई चैनल पर यह है TRS Clips Hindi सब्सक्राइब लेको नो पहला आए कॉल हाली मैं बनारस से लोटा और वहां हमने बहुत ज्यादा रीसर्च की एक टॉपिक पे जिसका नाम है Left Hand of God जैसे कहा जाता है Right Hand of God, Left Hand of God तो Left Hand of God में लोग काला जादू को भी कभी कभी इंक्लूड कर देते हैं यह Alternative Practices को अगोरा को इंक्लूड कर देते है Left Hand of God में उसको लेकर आपकी क्या राया है सुर्च वीदों में अनेक मारक बताए गए अपने भीतर जाने के लिए या अपने अंतरात्मा को उपर उठाने के लिए उन में यह Practices हैं जैसे तंत्र है यह शास्त्र विरुद नहीं है यह शास्त्रों में है लेकिन यह उसके लिए है जो संसार में थोड़ा ज़्यादा आ सकत है और जो सीधा सीधा वैराग्य की मारक पर नहीं चल सकता तो शास्त्रों ने कहा कि उन्हीं कामनाओं को लेकर और तुम चलो लेकिन कुछ ऐसा करो कि तुम धीरे धीरे उपर उठने लग जाओ तो थोड़ा सा उस मारक में व्यक्ति को साब्धान रहना पड़ता है क्योंकि माईक शक्तियों से डील कर रहा है तो खत्रा रहता है कई वहाँ पे आ सकत न हो जाएं या मारक से भड़क न जाएं तो इसलिए सीधा साधा मारक तो प्रेम का है लेकिन कई लोग उस मारक से भी उपर उठे बहुत उपर उठे इसलिए उसका खंडर नहीं करते सर खत्रे कैसे होते हैं अस मारक में जो आपने का कि खत्रे हो सकते हैं अगर आपने उस लेफ्ट हैंड ऑफ गौड को चुना तो कैसे कैसे खत्रे हो सकते हैं देखे जैसे अब मान लो, लेफ्ट हैंड को तो थोड़ा सो और लेफ्ट की तरफ चला जाता है, कुंडलनी को ही ले ले, यह जो कुंडलनी है, यह एक मेटीरियल शक्ती है, अब एक बार समझा दोगे सब कुंडलनी क्या होती है, तो हमारे शास्त्र कहते हैं कि हमारे विभिन चक्र हैं, तो जैसे योग साधना करते हैं, वो सुप्त शक्ती, जिसको कुंडलनी कहते हैं, वो जागरित होती है, और जागरित होकर उपर उठने लगती है, अब वो जैसे उपर उठती है, एक एक चक्रों को पार करती है, तो विभिन प्रकार की सिद्धिया इत् जाती तो जो लोग उस मार्क से जाते हैं वो विभिन शक्तियों से युक हो जाते हैं अनुभव करते हैं कि आप ऐसा कर पाते हैं और experiences भी विभिन प्रकार के हो रहे हैं लेकिन अगर अंतहकरन शुद नहीं किया और शक्ति मिल गई इतनी बड़ी तो डेंजर आ गया जैसे ए उप्योग करेगा या दुर उप्योग करेगा तो ऐसे ही शक्ति मिल गई एतनी बड़ी और अंतहकरन की तैयारी नहीं थी तो फिर डेंजर आ जाता तो मुझे कई लोग मिलते हैं कि स्वावेंची हमने कुंडलनी को जागरित करने का प्रयत न किया और कोई कहता है कि शरीर में बादाएं आ गएं कोई कहता है कि मन आउट अफ कंट्रोल चला गया तो इसे लिए वो डेंजरस होता है कैसी बादाएं आ सकते हैं शरीर में से स्वास्त करबड हो जाता है इसी प्रकार से मन आउट अफ कंट्रोल हो जाता है क्योंकि इतनी बड़ी शक्ति आ गई और उ जो मार्ग है ये एक qualified teacher के अंतर के निर्देशन में ही उस मार्ग में कोई चले तो अपनी तरफ से कोई जाएगा तो फिर वो खत्रा मोल ले रहा और एक और खत्रा है अहंकार भी अब शक्तियां आ गए तो अहंकार भी आ गया हम तो पानी पे चल सकते हैं ऐसा कर सकते हैं और तो ये पिर आध्यात्मिक शेतर में ओ गिरा देता है तो उसके विपरीत है प्रेम का मार्ग सरलसुखद मारग यही भाई भगती मोरी पुराण शूतिगाई तो ये सरलसुखद मारग है प्रेम करो परमशुद में अपना मन लगाओ तो तुम्हारा मन भी Constructionण बहुद हो ज जाहिए था, वो जो श्रेष्ट विजाहर चाहिए थे, वो आटोमेटिक आने लग चाहेंगा। इसी left hand of God के topic को लेकर एक और सवाल है आपके लिए से, basically काला जादू होता क्या है, according to you, हम सुनते रहते हैं काला जादू, इन्होंने काला जादू किया इन पे, इन्होंने कोई spell कर दी इन पे, witchcraft के बारे में बाते होती आजकल, इस सब चीज़े होती क्या है? अचे वो काला जादू जो ब्लैक मैजिक वो तो एक extreme होया, उसमें क्या होता है कि ये आराधना, ये भी तीन गुणों की है, सत्वगुण, रजगुण, तमगुण, जो रजगुणी हैं, वो मनुष्यों की भाक्ती करते हैं, जो सत्वगुणी हैं, वो स्वर के दिवी दे काम की भाक्ती करते हैं, और जो तमगुण से युक्त हैं, वो भूत प्रेत की भाक्ती करते हैं, तो आप ऐसी भाक्ती पाएंगे, कई-कई जगाओं में, विशेश रूप से, आदिवासी समाज में, इत्यादी, आप ये पाएंगे कि भूत प्रेत आदी की भाक्ती करते है तो फिर वो भूत को वश में करके और कार्य कराना जैसे बच्पन में प्लैंचिट होता था, बच्चे खेलते थे तो किसी आत्मा को बुला लिया और उससे अपने प्रश्णों का उत्तर मिले तो वो जो है लोग उसको सत्य मान लेते थे कि एक आत्मा आई, आत्मा ने ऐसे बता दिया, तो वो होगा ही लेकिन उनको ये विचार नहीं था कि वो आत्मा तो शुद नहीं है जिसको बुलाया अब आत्मा से आपने पूछा, कौन हो तुम? आत्मा ने का कि मैं हनुमान हूँ व्यक्ति ने मान लिया, हनुमान आ गए वो आत्मा धोखा दे रही है हमारी वाक्ति हो इसलिए आत्मा धोखा दे रही है तो हमारे गुरू जी ने एक बड़ा मज़ेदार आख्यान बताया उनका एक सत्संगी वो ऐसे प्लैंटिट करता था कहता था महाराज जी वो आत्मा है ने का ठीक है मैं बैठना हूँ साथ में साथ में बैठे तो आत्मा को बलाया तो पूछा कि कौन हो आत्मा ने का मैं हनुमान हूँ तो महाराज जी ने का ठीक है पर हनुमान तो ग्यानी नाम अग्रगंडियम गालियों के अग्रगण्या है तो एक व्याकरण का प्रश्न कर दिया आत्मा से तो आत्मा ने उत्तर दिया अगली बार हमको बुलाओगे इनको साथ में मत बिठाना तो ये आत्मा भी तो धोखा देती है अब हम उनके साथ छेड़ शाड़ कर रहे है तो वो भी हमको परिशान कर सकती है कैसे सर अब कुछ मातरा में उनके पास ये शक्ति होती है किसी को ओवर पावर कर ले फिजिकली तो देखते ही है लोगमश में आ जाते किसी पर स्पेल कास्ट करने तो इसलिए उस दिशा में जाना ही नीच चाहिए वो खतरनाक है अपनी शक्ति को इतना बढ़ाए कि कोई आत्मा हमारी उपर प्रभाव न डाल सके और ये पॉसिबल होता है सर खुद की शक्ति को पॉइंट तक बढ़ाना ताकि आप में वो ताकत आजाए बिलकुल करना भी वही है तो अगर हम इनका सहरा लेंगे तो हमारा मन कमजोर हो जाएगा तो अगर हम चाहते हैं कि अपने मन को मजबूत बनाए तो इस साइड को काट दे और मान लोग की पता चला भी कि कोई ऐसा हमारे साथ करने का प्रयास कर रहा है तो हम अपनी शक्ती को बढ़ाते चले जाएं कुछ नहीं कर पाएंगे लोग अगर हम अपने को स्ट्रांग बनाएंगे और सबसे बड़ी शक्ती तो बगवान किये जब हम उससे कनेक्ट कर रहे हैं तो ये छोटी छोटी शक्तियां क्या करेंगे करेंगे लोटी शक्तियां करेंगे